Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Priya Nain skin care. Friends, आज मैं आपके साथ जो DIY face toner share करने जा रही हूँ वो बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है, एकदम 100% प्योर नेचुरल और विदाउट एनी साइड इफ़ेक्ट के ये हमारे फेस की बहुत सारी प्रॉब्लम को रिमूव करेगा। अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ऑयली है, आपको पिंपल है या फिर एक्ने है, उनको ये बहुत ही जल्दी रिमूव करेगा और आपको देगा एक बहुत ही ज़्यादा फ्रेश और ग्लोइंग लुक। और ये एकदम 100% नेचुरल है क्योंकि इसमें मैंने ओनली 2 इंग्रेडिएंट का यूज़ किया है। कैसे कैसे हमें ये Face toner बनाना है वो मैं सब स्टेप आपके साथ शेयर करूंगी, तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिएगा, इसके बिल्कुल भी मत कीजिएगा। और वीडियो अगर आपको लगे हेल्पफुल तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर के साथ। और दोस्तों, अगर आप चैनल पर पहली बार है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए बेल वाले आइकन के साथ, जिससे कि आपको मेरे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलता रहे। आपको मेरी वीडियो कैसी लगती है कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करके भी बताना। आपका एक लाइक और कमेंट मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेशन देता है आपके लिए अच्छी अच्छी वीडियो बना के लेके आने का। तो जुड़े रहिए मेरे साथ, मेरी यूट्यूब फैमिली का हिस्सा बनके। तो चलिए देख लेते हैं कि कैसे बनाना है हमें अपना ये Face toner. इस Face toner को बनाने के लिए हमें ज़रूरत है मिंट लीव यानी कि पुदीने की हरी ताज़ी पत्तियाँ और फ्रेश खीरा। दोनों को आप इन अच्छे से धोकर पील ऑफ करके कट करके रख लेंगे। इसको हमें ज़्यादा क्वांटिटी में नहीं बनाना है, सिर्फ ये एक हफ्ता हमारा चल जाए इतनी ही क्वांटिटी हमें इसकी रखनी है। तो दोनों चीज़ों को आप अच्छे से धोकर छीलकर एक जगह रख लेंगे। आप चाहे तो इसमें कुछ तुलसी की पत्तियां भी ऐड कर सकते हैं अगर आपके पास अवेलेबल है तो। इन सभी चीज़ों को आप एक ग्राइंडर में डालकर अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे, एक इसका अच्छा सा स्मूथ सा पेस्ट बना लेंगे। और उसके बाद आपको एक स्ट्रेनर की हेल्प से अपने इस सारा जो पेस्ट आपने बनाया है इसको आप स्ट्रेन कर लेंगे। ये जो हमारा DIY face toner है ना, गर्मियों में बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है। जैसे कि मैंने बताया है, ज़्यादा क्वांटिटी हमें इसके बना के नहीं रखनी है, ओनली 1 वीक के लिए हमें इसे बनाना है। और इतना ज़्यादा अच्छा है ये, जब भी आपको लगे कि आपकी स्किन बहुत ही ज़्यादा डल टायर्ड हो गई है तो आप इसको अपने फेस पर स्प्रे कर सकते हैं। आप इसे अपने अदर बॉडी पार्ट पर भी स्प्रे कर सकते हैं और आप इसे अपने फ्रिज में स्टोर करके रखेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। जब भी आप इसको ठंडा ठंडा कूल कूल अपनी फेस पर स्प्रे करेंगे तो आपको बहुत ही ज़्यादा रिलैक्सेशन मिलेगा। मिंट और कुकुम्बर के जूस में अब हमें ऐड कर देना है थोड़ा सा गुलाब जल। आप कोई भी गुलाब जल यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं जो भी आपके पास अवेलेबल हो। और साथ में ये 2 या 3 ड्रॉप आप ऐड कर देंगे इसमें कोई भी एसेंशियल ऑयल। मेरे पास यहाँ पर गुड वाइब्स का कैरेट सीड एसेंशियल ऑयल है, मैं वही यहाँ पर इसमें मिक्स कर रही हूँ क्योंकि कैरेट सीड एसेंशियल ऑयल जो है वो हमारे पिगमेंटेशन में भी बहुत ज़्यादा रिमूव करने में हेल्प करता है। और जो हमारा गुलाब जल यानी कि रोज़ वाटर जो है हमारी स्किन को लाइट ब्राइट और एक बहुत ही प्यारा सा ग्लो देता है, स्किन के पीएच लेवल को मेंटेन करके रखता है।
सो गाइज़, यहाँ पर हमारा Natural face toner जो है वो बनकर रेडी है। आप इसे किसी भी कंटेनर में डालकर स्टोर करके रख सकते हैं। मेरे पास अभी एक स्प्रे बॉटल था तो मैंने उसमें इसको डाल लिया है। आप इसे फ्रिज में स्टोर करके रखेंगे, रूम टेम्परेचर पर आप इसको ना रखें तो ज़्यादा अच्छा होगा, क्योंकि इसकी सेल्फ लाइफ बहुत ज़्यादा नहीं होती, क्योंकि हमने इसमें क्या है नेचुरल इंग्रेडिएंट यूज़ किए हैं, उसमें हमने कोई प्रिजर्वेटिव ऐड नहीं किया है। 7 डेज़ इसलिए ये चल जाता है क्योंकि हमने इसमें एसेंशियल ऑयल डाला है और साथ में गुलाब जल डाला है, जो कि इसको कुछ टाइम के लिए लॉन्ग लास्टिंग बना देता है। तो आपको बहुत ही थोड़ी क्वांटिटी में इसको बनाना है और हर 7 डेज़ बाद आपको एक नया पैक इसका बना लेना है। इन गर्मियों में आपकी स्किन बहुत ही ज़्यादा अच्छी और एक्ने फ्री, पिंपल फ्री हो जाएगी अगर आप इस टोनर को यूज़ करते हैं। और आप इसको दिन में किसी भी टाइम कितनी भी बार आप इसको यूज़ कर सकते हैं। इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट आपके फेस पर देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि ये आपने 100% नेचुरल बनाया है, अपने हाथों से बनाया है, अपनी आंखों के सामने बनाया है, इसमें कोई भी केमिकल नहीं है। अगर आपकी ऑयली स्किन है तो ये उसमें भी हेल्प करेगा, आपके स्किन से ऑयल को रिमूव करेगा। जो एक्सेस ऑयल होता है ये सिर्फ उसको रिमूव करेगा और आपके फेस पर एक अच्छा सा प्यारा सा ग्लो भी लेकर आएगा, एकदम रिफ्रेश लुक देगा। तो जब भी लगे आपको आप धूप से, बाहर से, गर्मी से आए हैं तो आप इसको अपने फेस पर स्प्रे कर सकते हैं। बहुत ही सूदिंग इफेक्ट ये आपको देने वाला टोनर है, तो इसको यूज़ ज़रूर कीजिएगा और यूज़ करने के बाद अपना एक्सपीरियंस मेरे साथ कमेंट सेक्शन में शेयर ज़रूर कीजिएगा। सो गाइज़, ये था आज का मेरा homemade DIY 100% pure face toner, जो कि आपकी स्किन पर बहुत ही ज़्यादा जेंटल है। कॉम्बिनेशन ड्राई या फिर ऑयली सभी स्किन टाइप के लिए सूटेबल है, हर कोई स्किन टाइप वाला इसको यूज़ कर सकता है। कैसा लगा आपको बताइएगा ज़रूर, कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर कीजिएगा, बड़ा नहीं तो छोटा ही सही लेकिन कीजिएगा ज़रूर। और वीडियो आपको कैसी लगती है वो भी बताइएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए बेल वाले आइकन के साथ। और वीडियो अगर आपको अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर के साथ। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।